प्रियाग राज पहुचे पीम मोदी, राजपार, अनन्दिबेन पटेल और स्यम योगिया रितनात ने प्रियाग राज़ का स्वागत किया 27,000 दिव्यांग और बुजर्गों को उपकरन प्रधारमंत्री नरिंडर मोदी की तरफ से बाटे जाएंगे तो प्यम नरेंद्र मोदी की पहल पर संगम नगरी प्रयाग राच में आज दिव्यांगों और बुजर्गों का अनूठा कुंब लगने जा रहा है और प्रयाग राच पहुँच चुके हैं प्यम मोदी ये ताजा अपडेट में रूग रहा है और ये उस दोरान की तस्विरे जब प्रियाग राग पहुंचे और बहा मौझूद सेम योगिया रितनाथ राज जिपाल आरंदिवेन पटेल की तरह से स्वागत प्रधानमंत्री नरिंद्रमोधी का किया गया तो एक दिन के इस अनूते कुंब में प्रियाग राज के 27,000 दिव्यांगों गुजूर्गों को सहायता उपकरण भी मुफ्तत में मौहिया कराएंगे कहिला भार्टियों को वो खुद अपने हाथों से उपकरण देंगे बाकी को कारिकर मिस्तल्ग पर ही उपकरण मौहिया कराये जाने के इंतिजाम के गए हैं ये मौदी इस कारिकर में दिव्यांग जनों से मन की बात भी करेंगे वो करीब आते एक खंटे तक चुनिंदा दिव्यांगों से उनके अनुभब जाने के बात बात चीत करते हुए उन्हें आगे बढ़ने और मजबूत बनने की प्रेड़ना भी देंगे एक दिन के सनूटे कुम्ब में एक साथ इतनी लोगों का साहता उपकरन बाते जाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी वनेगा प्रियागराज पहुच गए है पीएमोदी ताज अपडेट इस पर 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 परेव किराउट पर बना है इस पर प्रमाद कि घरिया आए तो समाफ हो गई है मिलकुल दिव्यांगो और बुजर्गों का अनूठा एक कुम्ब जो है वो प्रियागराज में आज लग रहा है और इसी में शिर्कत करने के लिए प्ये मोदी वहाँ पर पहुच भी गए है शोयब वकारित मुजरून में कितना और इंतजार यहाँ पर करना पड़ेगा अगर इंतजार की बात करें तो लगभग इंतजार की घरियागराज में आपके कुछ पारवाज वो मंच पर होंगे आला कि एक जो इंतजाम है वो पूरे हो गए और जो इंतन विधारी समय का उसको जरूर फोड़ा भी लंब हुआ लेकिन अभी तक में मन पर नहीं पहुचे लेकिन प्रयागराज में जरूर पहुंचे के फुरी जर्वाज में मन पर आएंगे इस दीश में एक बहुत विशाल पंडाल बनाए गया है अलग लग ब्लाग बनाए गये और इसमें दिव्यांग इसमक मौजूद है बिल्कुल 26,000 दिव्यांगों और बुजूर्गों को उपकरन शोयद बाते जाएंगे अगर मौजूद दिव्यांग और बुजूर्गों की बात करें जिनने आज इलाप मिलने जा रहा है पी मोदी की तरस से उनकी तरस से क्या कुछ का जा रहा है कितना उत्सा उन लोगों में शॉयल शुक्रिया जूटने के लिए तो आपको उता दे कि 26,000 दिव्यांगों और बुजूर्गों को उपकरन बाते जाएंगे उस दोरान की तस्वीरे प्रधान मंत्री नरिन वोदी जप्रियाग राज पहुंचे वह मौजूद राजजिपाल आनंदी बेन पतेल सीम योगिया रितनात की तरह से फूल दे करूंका स्वागत किया गया और आज 26,000 दिव्यांगों और बुजूर्गों को पीम मोदी की तरह से शेनी उपकरन बाते जाएंगे तो अब मंच पर पहुंचने का इंतजार पीम मोदी का किया जा रहा है